हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर हम कोर ब्रांचेस से आ रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल हो गया, सिविल इंजीनियरिंग हो गया, मैकेनिकल हो गया, केमिकल हो गया, बायोटेक हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, तो इन ब्रांचेस से अगर हम आ रहे हैं तो फिर क्या हमें कोड करने की जरूरत है? और कोड अगर करना है तो कौन सी ऐसी बेसिक चीजें हैं जिनका हमें ध्यान जरूर रखना है? अब जो स्टूडेंट्स जिन्होंने पहले ही डिसाइड कर लिया है कि हमारी कोर ब्रांचेस है पर हम जाना Coding की डायरेक्शन में चाहते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, उनके लिए एक पॉजिटिव नोट के साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि मार्केट के अंदर बहुत सारी बहुत अच्छे अच्छे पैकेजेस वाली और बहुत अच्छी रेपुटेशन वाली काफ़ी सारी कंपनीज हैं जो बिल्कुल डिफ्रेंशिएट नहीं करती कि आपकी ब्रांच क्या है और आपकी जीपीए क्या है। बस एक गिवन कंडीशन है कि आपने हार्डवर्क किया हो, प्रैक्टिस की हो चीज़ें और आपके अंदर वो स्किल्स हों जिनके लिए वो कंपनीज ढूंढ रही हैं। अब इस पॉजिटिव नोट के साथ ये भी मैं ऐड करूंगी कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं पर्सनली जानती हूँ, मेरे खुद के बैचमेट्स हैं, सीनियर्स हैं, जूनियर्स हैं, जो अच्छी अच्छी कंपनीज में प्लेस्ड हैं और जो कोर ब्रांचेस से आते हैं पर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में उनके टॉप पैकेजेस लगे। इसमें सबसे पहला सवाल जो हमें खुद से पूछना है ये कि हम कॉलेज के अंदर घुसे नहीं और सबने हमें Coding करने के लिए बोल दिया, हमारी ब्रांच तो जी केमिकल है, हमारी ब्रांच इलेक्ट्रिकल है, फिर हम कोड क्यों करें? इसका सिंपल सा जवाब ये होता है कि काफ़ी सारे आपके सीनियर्स हो सकते हैं, काफ़ी सारे आपके बैचमेट्स हो सकते हैं जिन्होंने आपसे पहले रियलाइज ये कर लिया कि प्लेसमेंट की टर्म्स में अगर देखें तो IT sector के अंदर जो जॉब्स हैं, अगर वो क्यूए टेस्टिंग भी हो गया, वो सपोर्ट इंजीनियर हो गया, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हो गया, वो डेटा साइंस हो गया, इनके जो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा हैं। पर अगर कोर ब्रांचेस की बात करें तो वहाँ पर वैकेंसीज उतनी नहीं है जितनी IT sector के अंदर आपको मिल जाएंगी। तो इसका बेसिक मतलब ये निकलता है कि IT sector में जॉब जल्दी लगने के चांसेस थोड़े से हाई होते हैं। प्लस अगर सैलरी को एनालाइज करें तो IT sector की एवरेज सैलरी ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू कोर हमारे जॉब्स की एवरेज सैलरीज। ऑब्वियसली इसमें एक्सेप्शंस एग्जिस्ट करती हैं क्योंकि कोर ब्रांचेस में अगर आपकी एक्सेप्शनल स्किल्स हैं तो काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज होंगी जो आपको हाई पैकेजेस दे देंगी, तो उसका हमें ध्यान रखना है। इसमें डिसाइड कैसे करें कि अगर हमें प्लेसमेंट की तैयारी करनी है तो कोर जॉब्स की तरफ जाए या IT की तरफ जाए। इसमें सबसे पहले हमें खुद से कुछ बेसिक सवाल पूछने होंगे। अगर हम चाहते हैं कि हम कोई गवर्नमेंट जॉब करें या हम आगे जाकर गेट की तैयारी करना चाहते हैं तो फिर हमें अपने कोर ब्रांच वाली पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए क्योंकि वहां से ये सारी चीज़ें करना ज़्यादा आसान होगा। अगर हम चाहते हैं कि हमें बस एक बेसिक जॉब करना है और उस जॉब को हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हाई पेइंग हो, तो उसमें हम IT sector की तरफ जाने का सोच सकते हैं। अब इसमें सेकंड चीज़ जो हमें कंसिडर करनी है वो है हमारा इंटरेस्ट। अब Coding के अंदर इंटरेस्ट है या नहीं है उसके लिए एक बेसिक चीज़ करनी है। किसी भी चीज़ में अगर देखना हो ना कि हमारा इंटरेस्ट है क्या, क्या हम इस चीज़ को लॉन्ग टर्म में कर पाएंगे क्या, तो इस चीज़ को एक महीना करके देख लो। एक महीना अगर आपको अच्छा लग रहा है, अगर आपको लग सकता है आप इसको सस्टेन कर सकते हैं, तो फिर डेफिनेटली आप उसको परस्यू करने का ज़रूर सोचिए अगर उसके अंदर एवरेज चांसेस आपके बढ़ जाते हैं तो।
तो अगर आपका कोडिंग के अंदर इंटरेस्ट बन जाता है तो आप आईटी सेक्टर की तरफ तैयारी करने की सोचिए। अगर आपको गवर्नमेंट जॉब गेट की तैयारी या फिर आपका पैशन ही है उस कोर ब्रांच के अंदर, तो फिर आप यहाँ तैयारी करने का सोचिए। अब जब भी आप तैयारी कर रहे हैं, इसमें काफ़ी सारे बच्चे ना हताश हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि कोर ब्रांचेस तो उनको अलाउ कर देती हैं, लेकिन आईटी के लिए कुछ कुछ कंपनीज आती हैं जो अलाउ नहीं करती। अब इसमें हमें दो टाइप की प्लेसमेंट समझने की कोशिश करनी है। एक होती है ऑन कैंपस प्लेसमेंट, जिसमें कंपनी हमारे कॉलेज के अंदर आ रही होती है। एक होती है ऑफ कैंपस प्लेसमेंट, जिसमें हम कॉलेज से कंपनी में जा रहे होते हैं अप्लाई करने के लिए। ऑन कैंपस प्लेसमेंट्स के अंदर यूजुअली कंपनी आती है और कह देती है कॉलेज में आकर कि मुझे तो जी सात जीपीए से ऊपर या आठ जीपीए से ऊपर वाले बच्चे ही चाहिए, या फिर मैं सॉफ्टवेयर प्रोफाइल के लिए हायर कर रहा हूँ तो मैं कंप्यूटर साइंस या ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग वालों को लेके जाऊँगा, मैं मैकेनिकल वालों को, सिविल वालों को, केमिकल वालों को अलाउ नहीं करूँगा प्लेसमेंट में बैठने के लिए। काफ़ी सारी कंपनीज ऐसी भी आएंगी। तो वहाँ पर अगर हम कोर ब्रांचेस में हैं तो हमें हल्का सा नुकसान हो सकता है। लेकिन अगर हम ऑफ कैंपस प्लेसमेंट की बात करें तो वहाँ पर क्या चलते हैं, रेफरल्स चलते हैं। वहाँ पर हमारे स्किल्स, रेज्यूमेज काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं एज कंपेयर टू हमारी जो जीपीए चल रही है। तो कोर ब्रांचेस से जो भी स्टूडेंट्स कोडिंग की तरफ जा रहे हैं उनके बहुत ज़्यादा अच्छे चांसेस हैं ऑफ कैंपस में सेलेक्ट होने के, क्योंकि वहाँ पर अगर आपको टेस्ट का लिंक आ जाता है, अगर आप ऑनलाइन कोडिंग टेस्ट के लिए बैठते हैं, ऑनलाइन इंटरव्यूज़ के लिए बैठते हैं और आपने एक्चुअली प्रैक्टिस करी है, स्किल्स आप में हैं, तो आपके चांसेस वहाँ पर सिलेक्ट होने के ज़्यादा हैं। अब कॉलेज के अंदर एक काफ़ी अच्छी प्रोडक्ट कंपनी में प्लेसमेंट लेने के लिए कुछ ही बेसिक चीज़ें चाहिए होती हैं, जिसमें से सबसे पहला होता है कि आपने Data Structures एंड एल्गोरिदम्स कराओ। दूसरा होता है कि आपकी एक बेसिक जीपीए आपने जो है मेंटेन करी हो। तीसरा होता है कि आपने प्रैक्टिस काफ़ी सारे क्वेश्चंस की करी हो तो आपकी स्किल्स काफ़ी अच्छी हो डीएसए के अंदर। चौथा होता है आपने कुछ प्रोजेक्ट्स बनाए हो ताकि उनको पता चल जाए कि आपके अंदर रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की स्किल है। पांचवा होता है कि आपने एक अच्छा रेज्यूमे मेंटेन कर रखा हो। रेज्यूमे के अंदर आप बताते हैं आपका कॉलेज कौन सा है, आपने क्या क्या इंटर्नशिप इससे पहले करी है, आपने प्रोजेक्ट्स कौन से बनाए हैं, आपके स्कूल के मार्क्स कितने थे, कॉलेज के मार्क्स कितने थे, बाकी चीज़ें आपके बारे में। छठा होता है कि आपको कंप्यूटर के कुछ बेसिक चीज़ें पता है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बारे में पता है, डेटाबेसेस के बारे में पता है, कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में पता है, या ऊप्स के ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming सिस्टम्स के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनके बारे में आपको पता है। तो ये बेसिक छह चीज़ें अगर आपको पता है तो आप ऑफ कैंपस में अप्लाई कर रहे हो या ऑन कैंपस में अप्लाई कर रहे हो, आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं। ऑन कैंपस में हम थोड़ा सा हार सकते हैं ब्रांच की वजह से, जीपीए की वजह से। ऑफ कैंपस में वो चांसेस ज़्यादा ब्राइट हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पर स्किल को देखा जाता है। पर एक चीज़ जिसका हमें खास ध्यान रखने की ज़रूरत है वो ये है कि स्किल को तब देखा जाएगा जब आपका रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट होगा, और उसको शॉर्टलिस्ट करवाने का सबसे आसान तरीका होता है रेफरल्स। रेफरल्स क्या होते हैं? रेफरल्स होते हैं कि हम अपने किसी सीनियर को या जो किसी अच्छी कंपनी में काम कर रहा है, हम किसी को अगर जानते हैं तो उनको हम कांटेक्ट कर लें, या कोई रैंडम इंसान भी हो जिसको हम कांटेक्ट कर लें लिंक्डइन के ऊपर या किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर, और उनको अपना रेज्यूमे भेजें, उनको बताएं कि हमने ये ये चीज़ें करी हुई हैं, फिर वो अपनी कंपनी को हमें सजेस्ट कर सकते हैं कि एक अच्छा कैंडिडेट है, इसको आप ले लीजिए। तो इस तरीके से रेफरल्स काम करते हैं और वो आपको पहले ही एक छोटे पूल के अंदर शॉर्टलिस्ट करके डाल देंगे।
तो इस तरीके से आप अपने चांसेस बढ़ा सकते हैं। दूसरी चीज़ जो है, कॉलेज के अंदर अगर हम हैं और हम कोर ब्रांच से बिलोंग करते हैं और हमें कोडिंग के अंदर जाना है तो हमें कोडिंग एनवायरनमेंट देखना पड़ेगा। कोडिंग एनवायरनमेंट आप अपने कॉलेज की किसी कोडिंग सोसाइटी को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ सीनियर्स के साथ बात कर सकते हैं, अपने दूसरे ब्रांचेस वाले बैचमेट्स के साथ बात कर सकते हैं जो कोडिंग कर रहे हैं आपकी तरह, या फिर आप अपनी क्लास में ही ऐसे कुछ दोस्त ढूंढ सकते हैं जो आपके साथ कोडिंग कर रहे हैं, ताकि अगर हमारे पास वो एनवायरनमेंट होता है ना जिसमें सारे लोग सेम चीज़ कर रहे होते हैं, तो फिर एक तो फ्रेंडली कंपटीशन बहुत बढ़ता है, दूसरा रिसोर्स शेयरिंग होती है, यानी दूसरा आपका कोई दोस्त है जिसने काफ़ी अच्छा कोई क्वेश्चन पढ़ा है या काफ़ी अच्छा उसने कोई कॉन्सेप्ट सीखा है, किसी कंपनी के टेस्ट का लिंक आया है, तो वो आपको उन अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में शेयर कर रहे होंगे और इस कॉमन शेयरिंग, इस रिसोर्स शेयरिंग की वजह से आप दोनों की ग्रोथ हो रही होगी, आप म्यूचुअल इंटरेस्ट जो है वो अलाइन हो रहे होंगे, तो फिर आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं हो रहा होगा। हो सकता है आपके दूसरे दोस्त जो हैं वो कोर जॉब्स को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं, आप कोडिंग को प्रेफर कर रहे हैं, तो फिर कोर जॉब्स के लिए उनको जो कॉलेज की पढ़ाई है उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, आपको सिर्फ एग्जाम टाइम पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो इस तरीके की चीज़ें जो है, अलाइनमेंट जो है वो आपका एक अच्छा कोडिंग एनवायरनमेंट होगा उसमें बेटर होने वाला है। होप कि अगर ऐसे स्टूडेंट हैं तो आई होप कि अगर ऐसे स्टूडेंट हैं जो कोर ब्रांचेस से आ रहे हैं, जो कंफ्यूज हैं, वो इन बेसिक चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें। कोडिंग में अगर आप जाना चाहते हैं तो इस पर मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हुए हैं कि आप स्क्रैच से कोडिंग कैसे सीख सकते हैं। जावा का एक कंप्लीट कोर्स चल रहा है जिसमें हम पूरा डीएसए कंप्लीट करवाने वाले हैं, उसको आप देख सकते हैं अगर आप शुरुआत से जावा सीखना चाह रहे हैं। अगर बेसिक वन मंथ आप अपना इंटरेस्ट टेस्टिंग करना चाह रहे हैं तो जावा का एक वन शॉट बनाया हुआ है, पाइथन का एक वन शॉट बनाया हुआ है, उनको आप जाकर देख सकते हैं और एक्सप्लोर कर सकते हैं। उसको एक महीने के अंदर कंप्लीट कर लो, दो ढाई घंटे की वीडियो है, उसमें बेसिक बेसिक चीज़ें कर लो, तो आपको पता चल जाएगा कि कोडिंग के अंदर एक्चुअली इंटरेस्ट हमारा बन रहा है या नहीं बन रहा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.